दोस्तों, जब मैंने पहली बार पढ़ा ना कि दुनिया में दो प्रजाति ऐसी है जिनके बाल छः फीट तक लंबे होते हैं, तो एक क्यूरियोसिटी हुई कि वो ऐसा क्या इस्तेमाल करते हैं, उनके पास ऐसा क्या रहता है कि उनके बाल जो है वो फ्लोर लेवल तक आ जाते हैं। तो उसके ऊपर हमने थोड़ा काम शुरू किया, एक डीप एनालिसिस लेना शुरू किया। कुछ एक जो एक्सपर्ट्स थे बोटेनिकल, हम लोग उनसे मिले और जो एक एक्सट्रैक्ट निकला, मैं आप लोगों के साथ वो दोस्तों एक्सट्रैक्ट शेयर करना चाहता हूँ। पूरी दुनिया में वो कौन से लोग हैं जिनके बाल उनके शरीर से भी लंबे होते हैं। एक लंबी रिसर्च के बाद हम आप लोगों से शेयर करेंगे वो सीक्रेट ट्रेडिशनल रेसिपी कौन सी है जिससे बाल फर्श के लेवल तक आ सकते हैं। और हमारे प्लेनेट पर दो सोसाइटी दोस्तों ऐसी हैं जिनके बाल सरप्राइजिंगली लंबे होते हैं। एक है बलांतु ट्राइब्स फ्रॉम अफ्रीका और दूसरी है red Yao society of China. आज हम दोनों जनजातियों के लॉन्ग हेयर सीक्रेट्स को डीमिस्टिफाई करेंगे। ऐसी कौन सी रेसिपी है जिसके कारण उनके बाल फर्श लेवल तक लंबे होते हैं और आप जी उस रेसिपी को अपने घर पर कैसे बना सकते हैं। वीडियो के एंड में हम उस रेसिपी को अपने घर पे कैसे बना सकते हैं ये भी आप लोगों से शेयर करेंगे। इस नई रिसर्च के साथ मैं हूं JAGJIT SINGH और जड़ी बूटियों की चमत्कारी दुनिया में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। मैं चमत्कारी दुनिया इसलिए भी कहता हूं क्योंकि जो कुछ भी मदर नेचर ने हमें दिया है वो कोई और दे ही नहीं सकता। वो हैरत अंगेज होता है, वो मिस्टीरियस होता है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कि आप अपने बालों को फ्लोर लेवल तक लंबा कैसे कर सकते हैं। बलांतु वीमन के बाल छः फीट तक लंबे होते हैं और एक हैरान कर देने वाली सच्चाई ये भी है कि इन औरतों के बाल कभी सफ़ेद नहीं होते और उम्र चाहे इनकी कितनी भी रही हो। One statement is very famous among Yao family कि आपको दुनिया में हर चीज़ मिल सकती है, लेकिन आपको याहो फैमिली के अंदर टूटे हुए बाल नहीं मिल सकते।
याओ फैमिली में हेयर फॉल की प्रॉब्लम होती ही नहीं, और ऐसा क्या सीक्रेट है इन दोनों प्रजातियों के पास, आज हम परत बाई परत उसकी मिस्ट्री से पर्दा हटाएँगे। लेकिन आप जी हेयर फॉल की यदि प्रॉब्लम से तंग हैं, आपको भी यदि हेयर फॉल है तो आपको लॉन्ग हेयर गोल आपका कैसे अचीव हो सकता है। इस वीडियो के एंड में हम हेयर फॉल के सबसे बड़े कारण की भी बात करेंगे, लेकिन अभी हमारी जो कंसंट्रेशन है वो है लॉन्ग हेयर के ऊपर। हमारी कंसंट्रेशन है उस रेसिपी के ऊपर जो याहो वुमन और बलांतु वीमेन हजारों सालों से इस्तेमाल कर रही हैं। एक चीज़ जो हम बार-बार इस्तेमाल करते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी इस्तेमाल करते हैं, वो चीज़ इंसानी स्वभाव बन जाती है, वो ट्रेट, वो प्रॉपर्टी हमारे जीन में चली जाती है, हमारे डीएनए में चली जाती है, फिर वह गुण कई जन्मों तक हमारी संतान को बेनिफिट देता रहता है। Let us now discover the undiscovered and inherited recipe of Balantu women. दोस्तों, जब हम एक एनालिसिस में गए, हम थोड़ा सा जब गहरा गए, तो हमें पता लगा कि बलांतु वीमेन वो चार तरह की चीज़ें अपने बालों में लगाती हैं। एक है चेबे, ये वहाँ के नाम है, वहाँ के रीजनल नेम है। दूसरा है सेम्बियाना सीड, तीसरा है मोहलता और चौथा है सैमुअल रेजिन। और इसके लिए हम एचएयू के बॉटनी के टॉप प्रोफेसर से मिले, कुछ बॉटनिकल अथॉरिटी से मिले, पीएचडी स्कॉलर से मिले, और ये जो जितना हार्ड वर्क था उसका जो एक्सट्रैक्ट निकला वो काफ़ी इंफॉर्मेटिव था। और मज़े की बात ये थी कि चेबे जड़ी बूटी की जो फैमिली है यूफोरबिएसी है, और इसकी कुल फार्माकोलॉजी हमारी बेरी के साथ मैच करती है। दोस्तों, बेरी के पत्ते में भी चेबे जैसे ही गुण मौजूद हैं, और जिस चीज़ को दुनिया में हम खोजते रहे वो चीज़ हमारे ही गार्डन का एक हिस्सा निकली। और इस पर मुझे बाबा बुल्ले शाह के कुछ शब्द याद आ गए जो आप लोगों के साथ मैं हैप्पीली शेयर करना चाहता हूँ। पढ़ पढ़ आलम फाजल होया, कदे मन अपने नू पढ़िया ही नहीं, जा जा बैठा मंदर मसीती, कदे मन अपने विच वड़िया ही नहीं, एवें रोज शैतान नाल लड़दा, कदे नफ्स अपने नाल लड़िया ही नहीं, बुल्ले शाह आसमानी उड़दियां फड़दा, जो घर बैठा ओनू फड़िया ही नहीं। यहाँ पर बाबा बुल्ले शाह ने इस इंसानी फितरत पर गहरी चोट की है। जो हमारे अंदर है, जो हमारे घर पर है, हमने कभी उसकी कदर नहीं की। और पैसा कमाने के लिए दोस्तों हमें भटकाया जाता है, हमारा ब्रेन वॉश किया जाता है, हमारा ध्यान भटकाया जाता है, हमारा ध्यान शैम्पू और केमिकल कॉस्मेटिक पर रखा जाता है।
और सबसे ज़्यादा डैमेज भी दोस्तों इन्हीं के ही कारण होता है। दोस्तों, एक चीज़ जो मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप लोगों से कहना चाहता हूँ, जो बेनिफिट आपको घरेलू चीज़ दे सकती है, जो बेनिफिट आपको हमारी जड़ी बूटियाँ दे सकती हैं, आपके कॉस्मेटिक प्रोडक्ट उसके अंश मात्र भी नहीं है। अब मैं आपको एक ट्रू स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। मेरे यहाँ पे एक लड़की काम करती थी। एक दिन उसने मुझे कहा कि मुझे अपने बाल लंबे करने हैं। तो मैंने उसको कहा कि आप सिर्फ बेरी के पत्ते का क्वाथ करके, बेरी के पत्ते को उबाल के अपने बालों की लेंथ और रूट्स पे लगाओ। और कुछ टाइम के बाद उस लड़की ने मुझे कहा कि मैं ये रेसिपी यूज़ नहीं करूँगी, मेरे बाल इतने लंबे हो गए कि मुझे संभाले नहीं संभलते हैं। और ये घटना है जो खुद मैंने अपनी आँखों से एक्सपीरियंस की है। एक चीज़ जो बलांतु औरतें अपने बालों में इस्तेमाल करती हैं, हमारे पास सेम बेनिफिट वाली चीज़ है बेरी के पत्ते। और दूसरी जड़ी बूटी जो वो औरतें कई सौ सालों से इस्तेमाल कर रही हैं वो है सैमुअल रेजिन। और इसका भी जब हमने माइक्रोस्कोपिक एनालिसिस लिया तो पाया कि यह एक लारदार चेप होती है और इसके जो गुण है वो हमारी शतावरी से हूबहू मिलते हैं। तो सैमुअल रेजिन और shatavari both are sisters by blood. और सैमुअल रेजिन को अफ्रीका से दोस्तों मंगवाने की ज़रूरत नहीं है। There is no need to import samuel resin. हमारे पास उससे भी अच्छा विकल्प है शतावरी के रूप में। शतावरी में एस्ट्रोजेनिक गुण खूब सारा हमारी मदर नेचर ने दिया है। और हमारे बालों के फॉलिकल में जब एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट आ जाता है ना, तो बाल खूब ग्रो करते हैं, बाल खूब बढ़ते हैं। तो जो एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट होता है वो बालों को लंबा करता है, और जो डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन इफेक्ट होता है उसका काम उल्टा है, वो बालों की जड़ों को वीक कर देता है। लेकिन जो हमारी कंसंट्रेशन है वो डीएचटी नहीं है, हमारी कंसंट्रेशन है लॉन्ग हेयर। तो एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट जो शतावरी देती है, जो न्यूट्रिशन हमारी शतावरी देती है, उससे बाल खूब बढ़ते हैं। और बेरी के अंदर होता है फाइटो एस्ट्रोजन, जो आपके बालों में ग्रोथ प्रमोटिंग हार्मोन की तरह ही काम करता है। और दोस्तों, आयुर्वेद की परिभाषाएं इनके मतलब बहुत गहरे होते हैं। बेरी और शतावरी के अंदर कसैला गुण होता है, और कसैले गुण का मतलब होता है astringent. It is highly beneficial for your hair. और जो एस्ट्रोजन होता है ना दोस्तों, वो डोमिनेटिंग फैक्टर है कि आपके बाल कितने लंबे होंगे, आपकी चोटी कैसी होगी। और याहो फैमिली की औरतें अपने बालों में राइस वाटर भी लगाती हैं। तो तीसरा हमारा चमत्कारी नुस्खा हो गया चावल का पानी।
वीडियो के एंड में हम आपको बताएँगे कि ये फार्मूलेशन को हम कैसे घर पे बना सकते हैं और हमें कैसे अप्लाई करना है। और यहाँ हम साइंटिफिकली प्रूव करेंगे चावल के पानी में ऐसा क्या होता है कि चावल को वो शैम्पू से एक हज़ार गुना बेहतर बना देता है। देखो दोस्तों, यदि हम अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं तो हमारे बालों को चाहिए नो अमाइनो एसिड, और चावल के अंदर सरप्राइजिंगली आठ अमाइनो एसिड होते हैं। वो आठ अमाइनो एसिड कौन से हैं? Lysine, methionine, tyrosine, threonine, leucine, phenylalanine, isoleucine और वैलीन। और चावल के अंदर ना सिर्फ एक अमाइनो एसिड नहीं होता, वो है हिस्टिडीन। और शतावरी में एडिशनली हिस्टिडीन होता है। मतलब जो काम अधूरा रह गया था चावल का, वो दोस्तों शतावरी ने पूरा कर दिया। और अमाइनो एसिड को ऐसे माना जाता है कि ये एक चेन है, ये एक गाड़ी है जिसमें आपको नौ पहियों की जरूरत है। तो जो नौवां पहिया है वो शतावरी ने लगा दिया, तो गाड़ी है वो पूरी कंप्लीट हो गई। और जब इन नौ अमाइनो एसिड को हम पूरा कर लेते हैं तो बाल खूब बढ़ते हैं, उनकी लंबाई खूब बढ़ती है, वो खूब ग्रो करते हैं। और ये जो कंपोजिशन है ना दोस्तों, इससे सिर्फ अमाइनो एसिड की चेन ही पूरी नहीं होती, इससे बालों को एस्ट्रोजेनिक इफेक्ट भी मिल जाता है। और ये बड़ी बात है, ये विचित्र बात है। एक्सपीरियंस के बिहाफ पे मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ दोस्तों, आपका कौन सा शैम्पू ऐसा है जो आपको बायो अवेलेबल एस्ट्रोजन दे सकता है? आपका कौन सा शैम्पू ऐसा है जिसमें बायोलॉजिकली एक्टिव अमाइनो एसिड होते हैं? जो बेहतरीन फ़ायदे हमारे प्लांट्स दे सकते हैं, जो बेहतरीन फ़ायदे हमारी जड़ी बूटियाँ दे सकती हैं, शैम्पू उनके कहीं नज़दीक नज़दीक भी नहीं है। और चौथी चीज़ जो बलांतु औरतें यूज़ करती हैं वो है सेम्बियाना सीड। ये हमारा सोया ही है जो अफ्रीका में सेम्बियाना सीड के नाम से फेमस है। तो दोस्तों, लॉन्ग हेयर नुस्खे में हमारी चार आइटम हो गई और ये किसी भी दूसरी रेसिपी से कहीं ज़्यादा इफेक्टिव सिद्ध हुई है। आपके किसी भी ब्रांडेड प्रोडक्ट का इस टेस्टेड रेसिपी से कोई भी किसी भी तरह का कंपैरिजन नहीं हो सकता। One is shatavari, second is, third is चावल और फोर्थ इज सोया। मैंने पर्सनली इस रेसिपी को दोस्तों बहुत बार रिकमेंड किया है। बालों की लेंथ को बढ़ाने में ये फार्मूला नंबर वन है। मैंने बहुत बार इस्तेमाल करवाया है। आप भी इसको यूज़ करके इसके एक्सीलेंट बेनिफिट्स आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं। लेकिन यदि आप रियल में अपने बालों को लंबा करना चाहते हैं तो जो मैंडेटरी चीज़ है, जो सबसे पहली चीज़ है, वो ये कि आपका अंदर से स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है, आपका अंदर से प्रोडक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि beauty comes from within.
If you are weak inside, if you eat fast food daily, if you do not take lassi, dahi, ghee, दूध, मक्खन, nutritional food, your goal of long hair can not be achieved. तो ये ज़रूरी है कि आप साथ में न्यूट्रिशियस चीज़ें ज़रूर खाते रहें। बालों की ओवरऑल हेल्थ के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप फास्ट फूड अवॉइड करें, सलाद, फ्रूट, दूध, दही, मक्खन, घी का सेवन नियमित रूप से करते रहें। और दोस्तों ये सेम फार्मूला है जो मैंने अपनी बेटी को दिया, बेटी के ऊपर इस्तेमाल किया और रिजल्ट्स हैं वो आपके सामने है। मिनॉक्सिडिल थेरेपी, स्टीरॉइड्स, ये सब चीज़ें इतना बेनिफिट नहीं देती हैं क्योंकि ये चीज़ें कमर्शियल एस्पेक्ट के हिसाब से ही फॉर्मुलेट की जाती है। इनका मुद्दा ही पैसा कमाना होता है, इनका मुद्दा ये नहीं होता कि बेनिफिट देना है। और मदर नेचर ने जो कुछ भी हमें दिया है वो विचित्र होता है, वो चमत्कारी है। हमें अभी तक हर्ब्स की मिस्टीरियस दुनिया का पॉइंट वन परसेंट भी ज्ञान नहीं है। एक एक प्लांट किसी न किसी बीमारी के लिए बालातीर नुस्खे की तरह काम करता है, लेकिन हमारी रिसर्च, हमारी नॉलेज, हमारी साइंस अभी बहुत छोटी है। प्लांट्स की दुनिया बहुत बड़ी है, प्लांट्स की एफिकेसी की दुनिया दोस्तों बहुत बड़ी है। और इंसान जब बंदर के रूप में था तो इन पेड़ पौधों पर ही रहता था, इन्हीं के ही फल फ्रूट खाकर आज हम यहाँ तक पहुँचे हैं। तो हमारा बेसिक करेक्टर, हमारा डीएनए, हमारा जीन, हमारा स्वभाव इन पेड़ पौधों से मैच करता है। और वीडियो के स्टार्ट में आप लोगों से दोस्तों हमने एक वायदा किया था कि बालों के लिए सबसे डेंजरस आज के दिन क्या है, जो हमने अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में एनालाइज किया है, वो है दोस्तों आपका शैम्पू। आप अपना शैम्पू बंद कर दो दोस्तों, आपका हेयर फॉल बंद हो जाएगा। दोस्तों आप अपना शैम्पू बंद कर दो, आपके बाल हैं वो बहुत अच्छे से बढ़ेंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करेंगे।
दोस्तों, अब हम आपको इस नुस्खे को बनाने का मेथड बताते हैं। बेरी के ताज़ा पत्ते लें 50 ग्राम। ध्यान रखना कि बेरी के पत्ते ताज़े ही लें, फ्रेश ही लें और पत्ते छोटी बेरी के होने चाहिए। इसको हल्का कूट कर कल्क बना लें। कल्क का मतलब है चटनी जैसा बना लें। बहुत अच्छी क्वालिटी की शतावरी ले लें 50 ग्राम, उसको भी मामूली कूट लें, बिल्कुल फाइन पाउडर न करें। और चावलों की मात्रा भी 50 ग्राम ही लें। इनको मिक्सी में डालकर मोटा मोटा पीस लें। सोया भी 50 ग्राम लें। सोया के सारे गुण उड़द की दाल व मेथी से मिलते हैं। आप उड़द की दाल भी ले सकते हैं। दो लीटर पानी लेकर सारी चीज़ें किसी लोहे के बर्तन में डालकर सब 200 ग्राम टोटल औषधियाँ इसमें डालकर हल्की आंच पर उबालें।
जब लगभग आधा लीटर रह जाए तो ठंडा कर छान लें। इस क्वाथ को अपने बालों की लंबाई व जड़ों में लगाकर एक घंटा छोड़ दें। एक घंटे के बाद अपना हेड वॉश कर लें। शैम्पू बिल्कुल न करें। पौष्टिक आहार लें। आप देखेंगे कि कुछ समय के बाद आपके बाल खूब लंबे होते हैं। ऐसा वीक में दो या तीन बार करें और इससे आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे और इस नुस्खे से हमें भी बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं।